कॉंग्रेस भगवान श्राम की वास्तुविक्ता पर हमेशा असमन्जस में रही और उनकी सत्यता को स्विकार नहीं किया जबकि हमारे संतों ने कोर्ट में यह साबित कि भगवान श्री राम है और अयोध्या उनकी जनमेसली है कॉंग्रेस ने स्री राम सेतु को भी भगवान राम की तरह कालपनिक बताया पर कॉंग्रेस का दुरभग्य है जहां एक और पूरा देश राम की भक्ती में लीन हो रहा तो वहीं कॉंग्रेस भगवान राम सहित पूरी रामायन को कालपनिक बताती रही है पर अब यह प्रमानित हो रहा है कि भगवान राम, रामायन और अयोध्या का मंदित प्रत्यक्ष है और जिसमें हनुमान जी भी अखंड चिरन जी भी है और जीवित और जागरत है कॉंग्रेस पार्टी जब से बनी है जूट की बुनियात पर ही उसने काम किया है और सत्ता में आई है और उसने हमेशा समाज को और देश को ब्रहमित करने का कारी किया है और आज भी कॉंग्रेस वोट की राजनिती करते हुए देश को ब्रहमित करने का कारी कर रही है प्रदेश की जनता अब कॉंग्रेस की असलियत को जान चुकी है अब तक में निन्यानु बार भावार्थ स्वर्चीत रामायन कथा का पाट कर चुका हों और मुझे मेरे गूरु ने बताया था कि जैसे ही तुम्हारी सो पाट रामायन के होंगे तो तुम्हें भगवाशी राम के दर्शन होंगे पर यह प्रभु की क्रपा है कि निन्यानु बे पाट होने के बाद भी मुझे प्रभु के दर्शन करने का सोभागी मिला अपनी प्रसनता को में शब्दों में बया नहीं कर सकता सेगावा से जितेंद्र अखरवाल की लिपोग अयोध्या में श्री राम मंदिर उत्सव में आपको निमंतरन मिला है बड़े हर्श की बाते क्या कहेंगे आप और कैसे व्यक्त करेंगे इस खुशी को भगवान की क्रपा से इतना महुसो रदे में उल्दास बरा हुआ है ऐसा लगता है कि जसे उड़कर चले जाएं देखिए रामाइन पाठ की फरसुती बताई है कि जो सो पाठ रामाइन जी के कर लेगा कर लेते हैं उनको राम जी का दर्शन होता है तो हर्मान जी महार की क्रपा से अभी 99 कथा पूदी हो रही है और भगवान का बुलाव भी आ गया और वहां शाक्षात राम जीरा का प्रागट की उस्तो देखने का सुभा क्यों यह उनक क्रपा से मिला है मेरे इस कारिकम से जाने से पुरा गाओं प्रसन है परिवार प्रसन है और जिले से भी पोनात हैं कि आप जुरूर राम जीरा के दर्शन करेंगे 22 तारीक एक एतियासिक दिन बनने वाला है क्या संदेश देंगे आप यही की जिंदगी में वैसे तो एक खण भात्व पुण है लेकिन जिस खण भगवान का प्रागठ होगा जही दिन राम जीराम सुतिक आवें तीरत सकल तहां चलिया आवें जिस दिन भगवान का प्रागट उस्थ होता है राम लुमी की दिन उस दिन विश्व के जितने भी तिर्थे हैं सभी सरी विद्यवान होकर भगवान राम दला का दर्शन करते हैं प्रागट का और वैसे ही सुयोग हम सब संदों को सभी को मिला है कि जब भगवान का सब को सुख मिलेगा और यहां पर भी जो जन जन अपने रदे में भुगवान राम को बसाए हुए जो राम का वजन कर रहे हैं राम नाम का जब कर रहे हैं आप निश्चीत मानिए कि आप जहां पर भी हो मद्यान काल में 12 बज़े आप बेठो के आखे बंद करके दीपक जला आपको वही सुख मिलेगा जैसे राम जी की प्लागटे की समय सब को मिलता है इस सेगाउं शेत्र के लिए बड़े गोरोव की बात है निमाड के संत हमारे मोहन भाई जी को आध्या से बुलावा आया है आप खुद जोंसे मिलने आए क्या कहेंगे बड़े सोभागे की बात है कि हमारे शेत्र के भी संत आधरणी मोहन भाई जी महाराज जी को हमारे अउध्या की समिती ने 22 जनवरी की इस भगवान राम जी की प्रान पतिष्ठा के अउसर पर उनको आमद्रित किया है और यह सुभाग इनेगी ने हमारे प्रमुक संतों को मिला है और मुझे खुश संत है जिनको यह उसर प्राप्त हुआ है उनको निमंतर पत्र मिला है कल सुभा प्रात वो यहां से अउध्या के लिए रवाना होंगे और मुझे जैसे यह बात संग्यान में तो मैंने ततका सुचा कि मैं सम्मानी मोहन भाईजी के दर्शन करूं और यह तो इश्वर के दर नीमंतरान को ठुक आ दिया उसे पर आप क्या कहेंगे निशित तोर पर कोंग्रेस के लोगों ने कभी कालपनिक कहा जाने क्या उसर उन्होंने राम जी को कहा कभी राम सेतु के उस पत्र निर्मान को भी उन्होंने कालपनिक बताया और से कई अउसर रहें कांग्रेस के लोगों ने जो नोने इश्वर को और भगवान के शुरूप को हमेशा से कलपने के रूपने बताया गया है परन्तु यह सत्य होते हुए दिख रहा है कि कांग्रेस के लोग अब तुब क्या करें और इसलिए उन्होंने इस बात को बोला कि कहें न कहीं यह सब असत्य है प्रिवी पुरा समाज इस बात पे विश्वास है कि भगवान राम जी थे जीवत जागरत हनुमान जी भी आज वर्तमान में हैं और यह साबित भी हो चुका है यह प्रमानित भी हो कोड़ने जब से कंग्रेस बपर राज़िती करती है उनको इश्वर से उनको समाज से उनको आस्था से कोई मतलब नहीं है और इस बात को पूरी ताकस से मैं कहता हूँ कि इश्वर है और इश्वर के प्रति हम सब के आस्था है हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चेनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना पुलें